जी всेट चैनल 12 रोजा इफ्तार पार्टी का आयुजन रमेश पार की शमूद्वाववन ने आयुजित किया गया चैनल प्रभक्जहीर ईहमन्त के नेत्वित में आयुजित इस रोजा इफ्तार पार्टी में सबी धर्म जाती के लोगों ने शिर्कत की और आपसी सोहार्ट का संदेश पूरेदेश को दिया इस मौके पर जामा मज़ित के शाही इमाम एहमद बुखारी ने मगरिब की नमाज पढ़ाई महमानों के अगर हम बात करें तो पाकिस्तान हाई कमिशनर अब्दुल वाशित, शाही इमाम एहमद बुखारी, केंद्री मंत्री डॉक्टर हर्श वर्दन, एडिशनल कुलिस कमिशनर दीपक मिश्रा, डीसी पी ओम वीर सिंग बिस्नोई, बिग बॉस मिनर मनिवीर गुजर, आतंगबाद विरोधी मोर्चा के अध्यक्ष, MS बिट्टा, कॉंग्रेस नेता जयापरकाश शकरवाल, हारून यूसूफ, राशित अलवी, नसीप सिंग, बुर्चरन सिंग, राजू, पूर्वी दिल्ली मेर, नीमा भगत, पाशा धीमांची पांडे, फेस ग्रुप के च चैनल वन की तरफ से, एद की खुशी पर मुबारक बात देना चाहूंगा, बड़ा पवित्र रमजान का अफसर है, और पगाम तो देखो, आप सब चारों तरफ दिखी रहा हैं, सब लोग मिल के महबद से, प्रेम से, किसने आनंद के वातावरन में सुगंदी फिला रहे ह और ये जो है, मेल जोल की प्यार महबद की सुगंद जो है, ये हर समय फैलनी चाहिए, और मुझे बड़ी खुशी है कि ये हमारे मित्र, हमारे दोस्त बहुत प्रिये, और उन्होंने ये कारीक्रेम आयुजित किया है, चैनल वन जो है, इसको सारे देश के अंदर इस सुग बसका है, क्योंके रमदान के बाद, आलल ताला मुसलमानों को एद फित्र एक नाम के तावर पहरें तो हमें जिस तरह हमने रमजान में अपने आपको ठीक करने की कोशिश की अपने आमाल को दुस्त करने की हम अमीद करते हैं कि एद ने भरपूर तरीके से हम उसको सेलिबरेट करेंगे और जो हमने रमजान में सीखा वे पूरा साल उसके अमल करने की कोशिश करेंगे यही मेरे ख्याल मुसल्मानों का मैसेज है कि अपने किरदार की तरफ देखें अपने आप को च्छा इनसान बनाने की कोशिश करें इस मौके पे यही है कि हम सब मिलकर के रहें ये एक सैकलर देश है हिंदू मुस्लिम सिख खिसाईयों ने मिलकर के कुर्बानी दे के इस मुलक को अजादी लेके दी है हम सब को मिलकर के इस मुलक की अजादी की रख्षा करनी चाहिए ये मुलक हिंदू मुस्लिम सिख खिसाईयों के कुन से बना हुआ है ये जो फ्तार पार्टियां होती है ये तो एक अल्ला दाला से यही कहा जाता है कि हमारे मुलक को शुरक्षत रखो हमारी कौम आपस में अलग नाग ना हो हम एक रहे हमारी मतर बूमी मजबूत रहे हमारा सेकुरिजम मजबूत रहे अगर इस मुलक का सेकुरिजम मजबूत है तो इस मुलक की तरफ को देख नहीं सकता